दोस्तो नमाश्का स्वागत है अप सभी को आने ड़ाफोस्टी यूट्यूप चैनल पे जिसाए कि दोस्तो आप जानते किसी वहति सब्सक्राइब को भी जान गई होती है आप सभी को ने ड़ाफोस्टी चैनल के माध्यम से दी शाती इस वीडियो में बात करने बाले हैं उत विगो और ने डाव फर्ष्टी चल के माध्यम से रियल उथेंटिक सबसे पहले मिलती रही शुबात करते हैं सबसे पहली अपडेट के बारे में जो की संबंदित है उत्तर पतेस के अंदर भरतियों को लेकर बयान के बारे में दोस्तों जिसा कि आप जानते कि योगी सरकार क माध्यम से कई बार भरतियों को लेकर बयान दिये जाते हैं कई बार अलगलग प्रकार के बयान देखने के लिए मिलते हैं लेकिन आम तोर पर मुख्यमंति के माध्यम से भरतियों को लेकर बयान कम ही दिये जाते हैं लेकिन जब भी वो बयान देते हैं आज की तारीक में ए नहीं दिये जाते हैं लेकिन कई बार उनके माध्यम बढ़तियों को लेकर आप सुभी के सामने इस प्रकार रिप्रेजेंट किया जाता है जैसे कि वह कहने की भर्दियों के बारे में हमेशा से तत्पर देखने के लिए हैं एक बाफ एसे सीम योगी के माध्यम से बयान दिया गया है पहले आप सुभी इस वीडियो को देखें विगत पांच वर्स के दोरान कि आधनी प्रधान मंत्री जी की पेड़ा से उत्तर्वदेश में कि उत्तर्वदेश सासन की सास के सेवाओं में एक पारदर्सी और निस्पक्स चैन की प्रक्रिया के मध्यम से पांच लाग से थिक युवाओं को हम लोगों ने सास के सेवा में विभिन पदों पर नुप्तिपत्र प्रधान किये प्रदेश के अंदर प्रदेश के युवाओं को निस्पक्स और पारदर्सी तरीके से चैन की प्रक्रिया के मध्यम से जो सम्मान प्राप्त हुआ तो उनकी और जार उनकी प्रतिवा का लाग भी प्रदेश को मिलता भा दिखाई दिया जो प्रदेश पहले देश के अंदर एक बिमारू राज्य माना जाता था यहां मनुस्य ही बिमार नहीं था प्रदेश स्वयम ही बिमार था आज मुझे पताते हुए प्रसंता है कि वही उत्तर देश आज देश की दूसरी बड़ी अठ्रिवस्ता की रूप में अपने आपको अस्थापित करने के और टेजी के साथ अग्रसर हुआ है तो जैसा कि आप सुभी ने वीडियो के माध्यम से देखा अगर बात कीज़ाए सीम योगी के माध्यम से एक बार फेसे पांच लाग पर भरती को लेकर जो बयाने वो दिया गया है और यह जो पांच लाग पर भरतीयां देखने के लिए मिली यह वही बरतीया है जो पिछल जाल पांच सालों के अंदर देखने के लिए मिली थी सरकार ने इस मुद्द्य को लेकर पिछले पांच सालों में कई बार पांच लाग भरती का मुद्दा बनाया एक वाफ एसे आज की तारीक में सी एम योगी के माध्यम्स इस मुद्द्य को खुल कर बोला गया कि हमने सानी भरतियों के विग्याबन जितने आने थे वो आ चुके हैं अब जो होनी थी वो हो चुकी उसको बीठ गया तो बात गई अब जो करेंट में चल गा उस मुद्द्य में बोलने के बजाए सरकार के माध्यम से खुलकर परानी भरतियों के बारे में बोला जाता है इसी मु बडेट के बारे में जो की सम्बंधित है उत्तर प्रधेश में नई प्रैमडरी को लेकर प्राथमिक बाति के विग्यापन के रिए हाली में चालतों के वाधियम से दो ट्वीटर बार किये गए थे दोनों में ट्वीट की संक्या 2,000,000 के संथिंग देखने के लिए मिली थ था लेकिन उसके बाद एक बार फेसे मामला करेने की ठंडे बस्ते में जा रहा है क्योंकि एक चात की उपर एफाइया कर दी गई जो कि धरना प्रदेशन की तेयारी करें थे लखनों के अंदर तो एक बार फेसे नई प्रैमरी सिच्छक वर्दी का मुद्धा बंद ना हो जि लेकिन आगे क्या हो रहा है और इसके बार में सरकार खुलकर बोलने के लिए तयार नहीं है लिखा हुआ है कि प्राथमी सिच्छक वर्दी के लिए चात्तों के माध्यम से आने वाले समय में पास दिसंबर को विदान सभा के सीथ का लिए सरत शुरू हो रहा है और विदान लेकर महा ट्विटर अभ्यान देखने के लिए मिलने वाला है जिसको लेकर हैस्टेक आप सभी को जल्द उभलब्द करवाया जाएगा क्योंकि अभी हैस्टेक दिये जाने से क्या होता है कि मुद्दाबाद में वायल नहीं होता है और यह जो ट्विटर बार आपको देख खुलकर जानकाई दी जाए जैसे कि पांच लाग पदों पर सरकार के माध्यम से खुलकर बोला जाता है लेकिन भरतियों के बारे में सरकार फिलाल नहीं बोल रही है बात कर लेते हैं अपनी अगली अप्डेट के बारे में जो की संब्दित है टीजटी और पीजटी को ले कर यहां से जो एड्मिट कार्ड के संब्द में यहां से नोटिस जारी कर दी गई है जो भी संब्दित अब्रति अपने एड्मिट कार्ड ओफिशल वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं इसी के संब्द में यहां पर आप सभी के सामने पूरा का पूरा नोटिफि जारी करते हुँ बताया जाता है और यह जो आप सभी को परीक्षा हैं देखने के लिए मिलती हैं उसका शेडूल भी आप सभी के सामने लिखा हुआ है नीचे आपको देखने के लिए सब्सक्राइब कर देखने के लिए अलग अलग तारीकों पर परीक्षाओं को करवाया जाएगा सभी के बारे में यहां पर तारीकों इसके लावर टाइमिंग भी लिखी हुई है ज्यादा जानकारी के लिए अफीशल वेबसाइड पर जाकर अपने एड्मिट कार्ड डाउन्लोड कर सकते हैं यहां पर न एन एस भी मतलब की जो आप सभी की नवदे विद्याले समिति की माध्यम से परिक्षाओं करवाई जाते हैं टीजटी बीजटी दोजार बाइस को लेकर उसी के संबंद में ए प्रियास किये जाएं जिससे की आगामी समय के अंदर जो यह प्रात्मिंग सिच्छिक बर्दी का मुद्द है वो जल्द से जल्द किलियर हो उसी के संबंद में एक वाफिसे अभ्यतियों के माध्यम से 6800 को लेकर उसी को लेकर आप सभी को यहां से भी देखने के लिए मिल जिस पर अखिलेश यादव के माध्यम से मदद का आशबासन दिया शनीवार को अखिलेश यादव में अरज़ित कारकरता सम्मिलन में पतिवाग करने आये थे इसमें सिच्छक बर्दी समंदित अभ्यतियों के माध्यम से इस मुद्दे को उठाकर उनके सामनी संग्यान मे लाया गया कि 6800 का मामला जो आच्छन की विसंगती के चलते सरकार ने स्विकार तो किया था लेकिन अभी तक इस मामले को लेकर सरकार कुछ भी करती हुई दिखाईनी दिये काफी लंबा समय बीट जाने के बाद भी अभी तक सिच्छक भरती को लेकर सरकार सकते नहीं है फिलाइश बीडियो के माध्यम जित नहीं